पिछले दिनों पटना के Shastri Nagar में भीषण आगजनी की घटना हुई थी, जिसमें सैकड़ों घर जलकर खाक हो गए थे। आज पीड़ितों से मिलने लोजपा रामविलास पासवान के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान पहुंचे। आग लगने से सैकड़ों परिवार का घर जलकर खाक हो गया था। चिराग पासवान तमाम पीड़ितों से उनकी पीड़ा को सुना, साथ ही एसडीएम से फोन पर बात की। एसडीएम से बात कर चिराग ने जल्द मदद पहुंचाने की बात कही। वहीं मीडिया से बातचीत के दौरान चिराग पासवान ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर हमला बोला। चिराग ने कहा कि सरकार के मुखिया इफ्तार पार्टी करते हैं, लेकिन इन गरीबों से मिलने नहीं आते हैं। अगर इफ्तार में खर्च होने वाले पैसे इन गरीबों को दिया जाएगा तो इन्हें कितनी मदद मिलेगी। उनकी मदद को लेकर चिराग ने कहा कि हमारी पार्टी जहां तक संभव होगा इनकी मदद करेगी।
भाई कोई भी व्यक्ति ना, उसके अंदर थोड़ा सा भी दिल होगा ना, दहल जाएगा वो इस हालात को देख के। छोटी सी बच्ची गले आके लगी है, भैया भैया भैया, कैसे नहीं किसी का दिल पिघलता है ये सब देख के। और अफसोस की बात यह है कि ये घटना एक ऐसी जगह पे घटी है जहाँ अगल बगल सब माननीय ही हैं, विधायक हैं, मंत्री हैं, सब हैं, और किसी को ज़रूरी नहीं लगता कि यहाँ पर आकर देखें। अठानवे सौ की मदद कर दी, इन लोगों को लग रहा है कि सब हो गया इन लोगों का। भगवान ना करे पर अगर इनमें किसी भी माननीय के घर पे कोई ऐसी घटना घटे तो क्या अठानवे सौ रुपये में लोग अपना पुनर्वास कर लेंगे? छोटा सा बच्चा जले हुए ग्लास में पानी पी रहा है, कुछ नहीं बचा, इन लोगों की पहचान तक नहीं बची इनके पास। और मुख्यमंत्री भाई कितना दूर है इनका महल, एक अनन्य मार्ग, एक मिनट अगर आ जाएं, आकर भाई कुछ नहीं भी करें ना, दिलासा दे के भी चले जाएं, ऐसी समय पे एक दिलासा भी बहुत होता है, उम्मीद जगती है। उम्मीद टूट रही है इन लोगों की कि हम लोगों का कुछ नहीं रहा, कुछ नहीं होगा हम लोगों का। और इंसान जब उम्मीद खो देता है ना, उसके बाद जिएगा वो कैसे? और जो लोग सत्ता में हैं, जिन जो सक्षम है सब करने का, भाई मैं तो अपनी तरफ से करूंगा ही, पर मैं ना केंद्र सरकार में हूँ ना मैं राज्य सरकार में हूँ, इतना बेबस अपने आप को महसूस कर रहा हूँ आज की तारीख में, पर मुझसे जितना बन पड़ेगा वो तो मैं फिर भी करूँगा। पर मेरे एक यहाँ पे त्रिपाल लगवा देने से, पानी की टंकियाँ ला के यहाँ पे खड़ी कर देने से, दो शौचालय यहाँ पे करवा देने से, या एक समय दो समय का खाना यहाँ पे करवा देने से क्या हो जाएगा इन लोगों का? पूरा जीवन इन लोगों का उजड़ गया, पूरी पूंजी इन लोगों की उजड़ गई है। क्यों नहीं सरकार जिम्मेदारी लेती है? और तो और इन लोगों को अपने पहचान पत्र के लिए थाने लोग जा रहे हैं तो थाने वाला बोलता है कि जाओ जाके कोर्ट से एफिडेविट लेके आओ। क्या थाने को नहीं पता कि यहाँ पे कैसी आग लगी है? क्या यहाँ पर आकर निरीक्षण करके सबको प्रमाण पत्र वो यहाँ पे नहीं दे के जा सकते हैं क्या? गजब इन लोगों ने हाल बनाया हुआ है। अभी हम लोग राघोपुर से आ रहे हैं, राघोपुर का भी यही हाल है। बिहार में लोग जल रहे हैं और इन लोगों को पार्टियों की पड़ी हुई है। जिस दिन यहाँ पे घटना घटी उसके अगले दिन मुख्यमंत्री इफ्तार की पार्टी दे रहे हैं। जितना पैसा आप लोग इफ्तार की पार्टी पे खर्च कर रहे हैं भाई, और ये तमाम राजनीतिक दलों से मैं बोलूँगा, जितना पैसा आप लोग इफ्तार की पार्टी में खर्च कर रहे हैं उसका एक हिस्सा भी आप लोग यहाँ पे दे दीजिए तो इन लोगों का जीवन बेहतर हो जाएगा। कैसे आप लोगों का दिल मानता है कि आप लोग ये सारी चीज़ें करें और यहाँ पर आके इन लोगों के लिए आप व्यवस्था ना करें?
मेरी अगर इन लोगों से मुलाकात होगी, मैं ज़रूर इन लोगों के समक्ष इस बात को रखूँगा। पर जिन लोगों की जिम्मेदारी बनती है, अहंकार दिखाता है भाई इन लोगों का, सरकार का अहंकार दिखाता है। आना तक ये लोग ज़रूरी नहीं समझते, दिखाता है कि इन लोगों को फ़र्क ही नहीं पड़ता। भाई मुख्यमंत्री जी आप भी बिहारी हैं, ये लोग भी बिहारी हैं, बस संजोग सिर्फ इतना कि नसीब से आप मुख्यमंत्री बन गए और ये लोग झोपड़ियों में ही रह गए, सिर्फ इतना ही फ़र्क है और कोई फ़र्क नहीं है आप में और इनमें। पर आपका मुख्यमंत्री बनने का अहंकार, इन लोगों की बद्दुआ मत लीजिए भाई, बहुत बुरे हालात में लोग।
बता दें कि बीते दिनों पटना के शास्त्री नगर थाने के पास झुग्गी बस्ती में गुरुवार दोपहर भीषण आग लग गई थी। इसमें 200 से ज्यादा झोपड़ियां जलकर खाक हो गई थी। पटना से अभिषेक कुमार सिंह की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।